हेलो फ्रांट्स वेल्कम सुट्रीचिंग विद करीन गर्ल आज की वीडियो में आपको बहुत ही उप्साइब करके रख लिए मैंने क्या प्रेक की कटिंग कैसे की है इसके मैंने इसी के कैपन कारें के कारें के यहां से कौ reduz करके इसके दो पले बना आप यह देखें मैं इसे इस तर्व सीदह काट लूंगी काटने के बाद आप जब वीडियो देखेंगे तो आपको यह समझ आदे हैं कि यह नीचे वाली लाइन है यह हमारी त्यार ट्रोजलर की लाइन है जब्कि इस से एक्स्ट्रा कपड़ा जो है यह वाला त्यार हमारी लाइन है और इसे जो एक्सरा कपड़ा है वो हमारा फोल्डिंग के लिए है इस त्यार लाइन के बराबर मैं कट लगा दूँगी यहां पर इस त्यार लाइन के बराबर हमने कट लगा लिया कट लगाने के बाद मैं देखें अपने उपर वाले पल्ले को उठा दूँगी य यह देखें मैंने अपने उपर वारा पला अठा दिया और इस पले के ऊपर मैं निशान लगाऊंगी इस काट के बराबर हम अपने इंची टेप को रखेंगे और एक एक इंच के फासले पर हम निशान लगाएंगे यहां पर यह जो हम निशान लगाएंगे यहां पर हम बटन लगाएंगे मैं यह निशान लगाओंगी 13 तक जबके इसके हमारे बटन 12 लगेंगे देखें इस तरह से यह आप 14 तक निशान लगाने तो आपको 13 लगेंगे हमारा जो काट वाला है वहाँ पर बटन ही लगाएंगा बलकर उसे उपर यह देखें इस तरह यह मैंने एक एक इंची के वकफे पर निशान लगाएंगे यह हमारे 12 बटन लगेंगे और नीचे से बराबर रखने के यह 13 इंच तक निशान आएगा जब हम काट के बराबर इंची टेप को रखेंगे निशान लगाने के बाद मैं आपको यह दिखाती हूँ कि यह मैंने लूप्स के लिए अपनी पाइपिंग को काट लिया है डोरी को और मैं आपको इसकी लेंथ बिता दूँ यह देखने इसकी लंबाई 2 इंच है अब हम इसे इस तरह लूप की सूरत में बनाएंगे और अपने निशानों के उपर इस तरह रखेंगे कि इसके दोनों सीरे बाहर वाली साइड पर होगे जबके लूप अंदर वाली साइड पर होगी इस तरह मैं टोटल यहां पर सभी निशानों पर लूप्स लगाँगी चलो मैं लगा कर दिखाती हूँ हम अपने आफनी निशान से एक इंच उपर ऐसे मिशीन से सलाई लगाएंगे और इस निशान के उपर लूप को इस तरह से रखेंगे देखें इस तरह से मैंने इसे रखा और आप हम सलाई लगा लेंगे आपके लूप का साइज आपके बटन के उपर डिपैंड करेगा ल यह देखें, दो इंच लंबी लूप्स भी मेरी कपड़े से थोड़ी थोड़ी बाहिर हैं, अब यह देखें, इसी तरह मैं अपनी तमाम निशानों के उपर लूप्स बना के लगा दूँगी, यह आप बारा या तेरा लूप्स लगा सकती हैं, और इनके दरम्यान मैंने वक नहीं लगाऊंगी, अब यह देखें, इस तरह फिर हमने लगा, और अब यह हमारी आहरी लूप है, यह काट के बराबर हम लूप्स नहीं लगाएंगे, अब मैं अपनी सलाई को निकाल लूँगी, यह देखें, इस तरह से यह हमारी लूप्स लग गई, अब इन लूप्स उसके उपर मैं आपने यह देखें जो दूसरा पला हमने काटा था उसे इस तरह उसी तरह बराबर कार के रखेंगे जिसतर हमने कटिंग के वक्त बराबर रखा था और इन दोनों पलों को अब जोड़ने के लिए हम यहां से आदा इंच फुल सिलाई लगा लेंगे यहां से फुल मैं आदा इंच सिलाई लगाऊंगी तो हमारे पले जुड़ जाएंगे चलाएंगे अब मैंने बराबर करके रख लिया और अब हम आदा इंच की स्लाई लगा देंगे अपने स्लाई का हिया लखने हैं कि आपकी स्लाई बहुत ज़ादा खिंची हुई ना हो वरना उसमें सिल्वर टाएंगी अब यह देखें मैं लूपस के उपर से भी इसी तरह आदा इंच की स्लाई गुजार देंगे और यह स्लाई में फुल एंड तक लगाऊंगे अपने निशान तक नहीं बलकर टोटल कैप्टी के उपर लगाऊंगे इस तरह देखें मैंने दोनों लूपस लगा दी यहां पर एक किनारी के उपर स्लाई लगाएंगे जिससे हमारे टोजर दिखने में भी अच्छा लगेगा और लूपस में मजबूती आजएगे अब यह देखें मैं इसकी बॉटम वाली स्यडे से यहां पर किनारी पर स्लाई लगाऊंगे लेकिं नीचे जो हमारा कप्डात आदा इंच हमने उसे एक साई पर ही रख कर लिया है और जिस साईडे हमने उसे किया है उससी साईड़ पर हम ऊपर स्लाई लगाएंगे इसी तरह यह देखें मैं टोटल अपनी कैप्री के जोड के उपर स्लाई लगा दूँगी इस तरह से यह हम सीधा करते हुए स्लाई लगाते जाएंगे विवर्ज अब यह देखें यह मैंने स्लाई लगा ली है यह सिलाई लगाने के बाद मैं अपना cut से cut नीचे जो हमारा gift कपड़ा था bottom का उसे fold करूँगी देखें इस तरह से इस तरह करके cut से cut पहले इसके उपर इस तीज़ी से tab ठाऊंगी यह देखें एक tab ठाने के बाद में मजीद कपड़ा fold करूँगी और आप आपने ट्रोजर की चोड़ाई देख लें कि आप नीचे वाला बोटम कितना चोड़ा रखना चाहते हैं यह देखें मेरा तक्रिबन दे दिंच है इतना ही बैस्ट रहता है इससे ज्यादा अच्छा नहीं लगता अब यह देखें सुई में मैंने डागा डाला है इस इतना बड़ा बड़ा टांका लेते हुए अपने पूरे बटम को कवर काल दूँगी और आप यहां पर मैं एक इंच एक्स्ट्रा यहां से दागा काट दूँगी ताके हमारा दागा निकले नहीं उसके बाद यह देखें हम लूप के उपर अपने बटन आपकर दागा क्योंकि हमें यह लूप लूप भी नहीं इसलिए आप लूप के उपर ही बटन आके लगा लेकर आपके लूप छोटी है और उसके बाद हमने इसे स्ट्रीच का लिया स्ट्रीच होने के बाद हे ले निकली है यह देखें देखने भी बहुत अच्छा लगता है यह लगता है और बनाने में भी आपने देखा यह कितना असान है इसके उपर मैंने शार्ट फ्राइब करना आई है शार्ट फ्राइब की कटिंग और स्ट्रीचिंग की वीडियो मैं इंशायला नेक्स्ट अप्लोड करूंगी लेकिन आपको मुझे अमीद है यह कैपनी डिसाइन प्संद होया होगा अगर आपको मैं वीडियो प्संद आई है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्क्राइब करें और अगर कोई भी आपकी सिजेक्शन्स है तो उसे कुमेंट्स में लिखिए थैंक यू सो मच अल्लाह आफीज झाल